वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। एक बार फिर आपको PhyChe World में वेलकम करता हूँ। स्टूडेंट्स, आज हम Chemistry के चैप्टर नंबर फर्स्ट में बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने लगे हैं, जो कि है limiting and non limiting reactant. Limiting reactant क्या होते हैं? नॉन लिमिटिंग स्टूडेंट्स, हमारे पास दो तरह के रिएक्टेंट हो सकते हैं, एक लिमिटिंग हो सकते हैं, एक नॉन लिमिटिंग होते हैं। इनको लिमिटिंग और नॉन लिमिटिंग का नाम क्यों दिया है ये भी डिस्कस करेंगे, या फिर कैसे हमें पता चलेगा कि कौन सा रिएक्टेंट हमारे पास लिमिटिंग है और कौन सा नॉन लिमिटिंग है, ये सब आज की टॉपिक में हम डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले स्टूडेंट्स, द रिएक्टेंट जो इन्होंने बात की है, इन्होंने बात की है the reactant that is consumed completely in chemical reaction is called limiting reactant. Also it can be defined as the reactant which produces least number of moles of product. दो तरीकों से limiting reactant को डिस्कस किया हुआ है स्टूडेंट्स। सबसे पहली चीज़ ये है कि वो रिएक्टेंट जो कि क्या हो जाए कंज्यूम्ड कम्प्लीटली। अब इसका क्या मतलब है ये मैं आपको समझाता हूँ। वो रिएक्टेंट जो कि कम्प्लीटली कंज्यूम हो जाए उसको भी हम limiting reactant कह सकते हैं, या फिर it can also be defined as the reactant which produces, या फिर वो रिएक्टेंट जो कि least number of moles of product मेरे पास बना दे तो उसको भी हम क्या कह सकते हैं, limiting reactant कह सकते हैं। अगर मैं इस छोटे से दो सेंटेंसेस को आपको समझाने की कोशिश करूँ तो ऐसा है कि स्टूडेंट्स, लेट सपोज मैं टू मोल्स कोई भी चीज़ रिएक्ट करवा रहा हूँ थ्री मोल्स किसी भी चीज़ के साथ, और ये मेरे पास क्या प्रोड्यूस करके दे रही है, मेरे पास प्रोडक्ट प्रोड्यूस करके दे रही है। लेट सपोज मेरे पास टू टाइप्स के प्रोडक्ट बन रहे हैं, साथ में एक साइड वाइज प्रोडक्ट भी बन रहा है, वो मेरे पास बन रहा है, एक फाइव मोल्स बन रहा है और एक थ्री मोल्स। जस्ट मैं वैसे ही बता रहा हूँ स्टूडेंट्स, जैसे आपको समझाने के लिए। अभी यहाँ से अच्छा, इनकी जो रिएक्शन की रेशो है ना, वन रेशो वन है। अब इसका क्या मतलब है, इसका मतलब ये है कि अगर यहाँ से एक मोल यूज़ होगा तो फिर यहाँ से भी एक मोल ही यूज़ होगा, इसको कहते हैं वन रेशो वन की रिएक्शन स्टूडेंट्स, ठीक है। तो हमारे पास अगर रिएक्शन की रेशो वन रेशो वन है, इस केस में यहाँ के कितने रिएक्टेंट कंज्यूम होंगे, यहाँ के टू के टू कंज्यूम हो जाएंगे, यहाँ से भी टू कंज्यूम, यहाँ से टू कंज्यूम होंगे, यहाँ से भी टू कंज्यूम होंगे, यहाँ के टू जो होंगे वो वो तो सारे के सारे क्या हो जाएंगे, ख़त्म हो जाएंगे, लेकिन यहाँ पे क्या रह जाएगा, एक मेरे पास रह जाएगा। तो सिंपली ये मेरे पास क्या हुआ, ये मेरे पास limiting reactant हुआ और ये मेरे पास रिएक्शन रिएक्टेंट इन एक्सेस हुआ या फिर Non Limiting Reactant हुआ। समझ आ गया स्टूडेंट्स। अब इन्होंने जो बात की है वो इन्होंने ये की है, the reactant which consume completely, जो टू का रिएक्टेंट था वो क्या होता, कंज्यूम कंप्लीटली कंज्यूम हो गया था, उसको मैंने क्या नाम दिया, उसको मैंने limiting reactant का नाम दिया। या फिर अगर मैं दूसरी ये प्रोडक्ट वाली जो बात है ये मैं आपको समझाता हूँ, ये ऐसी है ना कि अगर मैंने टू मोल्स को रिएक्ट करवाया थ्री मोल्स किसी भी चीज़ के साथ, वो मेरे पास लेट सपोज फाइव मोल्स की कोई प्रोडक्ट बना के दे रहा है। अभी यहाँ के टू की टू वन रेशो वन की रिएक्शन में यहाँ के टू की टू कंज्यूम हो गए, यहाँ पे यहाँ से भी टू कंज्यूम हो गए, लेकिन यहाँ पे एक रह गया, रिएक्शन तो फर्दर नहीं हो, क्यों यहाँ पे इसको इस एक को रिएक्ट करने के लिए यहाँ पे एक का होना ज़रूरी है जो कि नहीं है, यहाँ पे सिर्फ टू थे, वो टू की टू कंज्यूम हो चुके हैं। तो क्या हुआ, इसकी वजह से, इसकी वजह से मेरे पास क्या हो गया, प्रोडक्ट रुक गया। तो लीस्ट नंबर ऑफ प्रोडक्ट जिस चीज़ की वजह से मेरे पास बन जाए उसको मैं क्या कहूँ, उसको मैं limiting reactant कहूँगा। तो वो किसकी वजह से बना है, वो असल में इस टू की वजह से बना है, इस टू वाले रिएक्टेंट की वजह से। तो यानी कि जिस रिएक्टेंट से मेरे पास क्या बन जाए, लीस्ट नंबर ऑफ, यहाँ पे जो थ्री का रिएक्टेंट था वो तो एक बचा हुआ था, वो तो कह रहा था कि मेरे पास ये वाला रिएक्टेंट लेकर आओ, मैं तो रिएक्ट करके प्रोडक्ट और बना सकता हूँ, लेकिन ना इसने कहा कि नहीं मेरे पास और नहीं है, इसकी वजह से क्या होगा, प्रोडक्ट मेरे पास लीस्ट रह गया। जो लीस्ट नंबर ऑफ प्रोडक्ट जिसकी वजह से हमारे पास बन जाए उसको मैं क्या नाम देता हूँ, उसको मैं limiting reactant का नाम देता हूँ स्टूडेंट्स। जो रिएक्टेंट इन एक्सेस है वो सेम चीज़ है, द रिएक्टेंट लेफ्ट अनयूज्ड। यहाँ पे क्या था, एक मेरे पास अनयूज्ड रह गया था, इसको मैं क्या कहता हूँ, उसको मैं रिएक्टेंट लेफ्ट अनयूज्ड कहता हूँ या फिर अनरिएक्टेड कहता हूँ। After completion of the reaction is called reaction in excess या फिर Non Limiting Reactant उसको मैं कहता हूँ। स्टूडेंट्स आई होप सो आपको इस डिफिनीशन की कम से कम समझ आ गई होगी। वो रिएक्टेंट जो कि हमारे पास अनयूज्ड रह जाए, जो कि यूज़ ना हो कम्प्लीटली, जो कि हमारे पास आखिर में थोड़ा सा बच के रह जाए, उसको मैं क्या कहूँगा, रिएक्टेंट इन एक्सेस कहूँगा। वर्ड से भी ज़ाहिर हो रहा है एक्सेस जो कि बाकी बच जाए, जो कि इजाफी चीज़ हो, उसको हम रिएक्टेंट इन एक्सेस कहते हैं स्टूडेंट्स। याद रहे हमारे जो प्रोडक्ट की प्रोडक्शन होगी, प्रोडक्ट की, वो मेरे पास क्या होगी, वो किस पे डिपेंड करेगी, वो limiting reactant पे डिपेंड करेंगी, वो एक्सेस रिएक्टेंट पे डिपेंड नहीं करेगी स्टूडेंट्स। फर्दर जाते हैं, फर्दर ये किस बारे में बात कर रहे हैं। अच्छा, identification of limiting and limiting reaction in a reaction. अच्छा, अब रिएक्शन में हमें कैसे पता चलेगा कि कौन सी हमारे पास limiting reactant है, कौन सी मेरे पास रिएक्शन इन एक्सेस, रिएक्टेंट इन एक्सेस है। अच्छा, a limiting reactant can be recognized by calculating the number of moles of product formed from data of the given amount of the reactant using balanced chemical equation. अच्छा, जो रिएक्टेंट, जो, अ, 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 जो limiting reactant है ना, उसका हमारे पास अमाउंट ऑफ प्रोडक्ट, जितना प्रोडक्ट मेरे पास बनता है उसकी अमाउंट से हमें पता चलता है कौन सा हमारे पास limiting reactant है, कौन सा हमारे पास रिएक्टेंट इन एक्सेस है। अब ये कैसे पता चलता है, मैं न्यूमेरिकली आपको प्रूव करके दूंगा, न्यूमेरिकली आपको सॉल्व करके दूंगा, आपको वहाँ से बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। लेकिन एक चीज़ मैं आपको बता दूं, मैंने आपको बताया था जो least number of moles of product बनाता है वो क्या बनाता है, लीस्ट प्रोडक्ट क्या बनाता है मेरे पास, वो मेरे पास limiting reactant बनाता है। यानी कि मैं क्या करूँगा, मेरे पास दो रिएक्ट, एक मेरे पास ये रिएक्टेंट इसके साथ कंबाइन होकर मेरे पास क्या बना के दे रहा है, कोई भी प्रोडक्ट बना के दे रहा है। मैं बैलेंस केमिकल इक्वेशन के थ्रू इससे पहले देखूँ कितना प्रोडक्ट बन रहा है, फिर इसकी वजह से देखूँ कितना प्रोडक्ट बन रहा है, जिसकी वजह से least number of moles of product बनेगा वो मेरे पास क्या होगा, वो मेरे पास limiting reactant होगा स्टूडेंट्स। तो इस तरह से हमें क्या करना है, न्यूमेरिकली हमने क्या करना है, इसको प्रूफ करना है। तो स्टूडेंट्स प्रूफ की तरफ जाते हैं, नीचे हमें इन्होंने एक एग्जांपल दिया, बहुत ज़बरदस्त एग्जांपल है, इसका आप सबको, आपको सब कुछ क्लियर हो जाएगा। फॉर एग्जांपल मेरे पास क्या है, टेन मोल्स ऑफ हाइड्रोजन है, सेवन मोल्स ऑफ ऑक्सीजन है, were reacted to produce water. Ten mole of, ten moles of, uh, hydrogen, seven moles of oxygen react करके क्या बना रहे हैं, वाटर प्रोड्यूस कर रहे हैं।
Which of the following reactant is limiting. अच्छा, इन दोनों में बताओ कौन सा हमारे पास limiting reactant है। 2 मोल्स ऑफ हाइड्रोजन। अच्छा, बैलेंस केमिकल इक्वेशन क्या कह रही है, यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको क्लियर कर दूँ, ये जो यहाँ पे बैलेंस केमिकल इक्वेशन होती है ना, ये क्या कह रही है, ये स्टूडेंट्स हमें ये बता रही है कि अगर यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, 2 मोल्स ऑफ हाइड्रोजन और 1 मोल ऑफ ऑक्सीजन अगर आपस में रिएक्ट करेंगे तो मेरे पास कितना वाटर बनेगा, 2 मोल्स ऑफ वाटर बनेगा। अब स्टूडेंट्स यहाँ पे मैं आपसे एक चीज़ पूछता हूँ, यहाँ पे आपसे मैं एक चीज़ पूछता हूँ, अगर मेरे पास 6 मोल्स ऑफ हाइड्रोजन कंज्यूम होते हैं तो यहाँ से ऑक्सीजन कितना कंज्यूम होगा? ये स्टूडेंट्स ये चीज़ आपको मुझे बताओ, अगर यहाँ से 6 मोल्स ऑफ हाइड्रोजन कंज्यूम होते हैं तो ऑक्सीजन कितना कंज्यूम होगा? ऑफ कोर्स अगर 2 मोल्स के साथ ऑक्सीजन 1 है तो 4 मोल्स के साथ 2 होगा, 6 मोल्स के साथ कितना ऑक्सीजन कंज्यूम होगा? 6 मोल के साथ मेरे पास 3 मोल्स ऑफ ऑक्सीजन कंज्यूम होगा। स्टूडेंट्स इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम, ये हमारे पास एक बैलेंस केमिकल इक्वेशन है। इस इक्वेशन को लेते हुए हमने क्या करना है, बाकी सब जो हमारे पास जितने भी हमारे पास रिएक्टेंट होंगे इस बैलेंस केमिकल इक्वेशन के हिसाब से वो कंज्यूम होंगे। यानी कि एक हाइड्रोजन एक ऑक्सीजन के साथ कंबाइन होकर 2 मोल्स ऑफ वाटर कभी नहीं बना सकता। अगर आपने वाटर बनाना है तो आपने 1 मोल ऑफ ऑक्सीजन लेना है, 1 मोल ऑफ हाइड्रोजन लेना है, फिर जाके आपके पास क्या बनेगा, 2 मोल्स ऑफ वाटर बनेगा। आई थिंक स्टूडेंट्स आपको इस चीज़ की समझ आ गई होगी। तो बैलेंस केमिकल इक्वेशन क्या कह रहा है, वो कह रहा है कि 2 मोल्स ऑफ हाइड्रोजन और, अ, 1 मोल ऑफ ऑक्सीजन मैंने रिएक्ट करवाए और अब मेरे पास क्या बना, 2 मोल्स ऑफ वाटर बना। लेकिन जो हमारे पास जो इन्होंने न्यूमेरिकल दिया है उसमें तो जो, अ, जो, जो ये बैलेंस इक्वेशन है, जो बैलेंस्ड अमाउंट है, वो उन्होंने ख़राब करके दी हुई है। उन्होंने क्या कहा हुआ है, उन्होंने कहा है कि नहीं, हम 2 मोल्स ऑफ हाइड्रोजन को नहीं, हम 10 मोल्स ऑफ हाइड्रोजन को यूज़ करेंगे, हम 7 मोल्स ऑफ ऑक्सीजन को यूज़ करेंगे। अगर देखा जाए, अगर बैलेंस केमिकल इक्वेशन के थ्रू देखा जाए तो फाइव टेन मोल्स ऑफ हाइड्रोजन के साथ मेरे पास कितने ऑक्सीजन चाहिए होंगे, 5 मोल्स ऑफ ऑक्सीजन चाहिए होंगे स्टूडेंट्स। क्यों? इसके बैलेंस केमिकल इक्वेशन थ्रू हमें शो कर रहे हैं कि उसके हाफ पे कितने ऑक्सीजन कंज्यूम होंगे, लेकिन उन्होंने कितने यूज़ किए हैं, इन्होंने 7 मोल्स ऑफ ऑक्सीजन यूज़ किए हैं। तो फिर कह रहे हैं कि बताओ वो reacted to produce water which of the reactant is limit. अब बताओ कौन सा मेरे पास limiting reactant होगा, यानी कि रिएक्शन के आखिर में मेरे पास चैम्बर में कौन सी चीज़ अनरिएक्टेड रह जाएगी, जो कि हमारे पास क्या होगी, जो ना, जो कि कम्प्लीटली कंज्यूम हो जाएगी, सॉरी, जो कि कम्प्लीटली कंज्यूम हो जाएगी, वो मेरे पास क्या होगी, limiting reactant होगी। मैं पहले क्या देखता हूँ, मैं पहले हाइड्रोजन के साथ देखता हूँ। हाइड्रो-, अच्छा, इसमें पता कैसे लगा, मैंने आपको पहले बताया हमारे पास अमाउंट ऑफ प्रोडक्ट फॉर्म, और हमने बताया जो limiting reactant होता है मेरे पास क्या बनाता है, least number of moles of product बनाता है। यानी कि जो भी रिएक्टेंट मेरे पास least number of moles of product बनाएगा तो मैं कहूँगा ये मेरे पास क्या है, limiting reactant है। तो फिर तो स्टूडेंट्स बहुत आसान है, अगर मैं पहले बैलेंस केमिकल इक्वेशन के थ्रू हाइड्रोजन के थ्रू देखता हूँ कि वो मेरे पास कितना प्रोडक्ट बनाता है, तो according to balance chemical equation मेरे पास 2 मोल्स ऑफ हाइड्रोजन कितना बना रहे हैं, 2 मोल्स ऑफ वाटर, ये मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है।
ठीक है। Further two moles of hydrogen मेरे पास टू मोल्स ऑफ वाटर बना रहे हैं, मेरे पास टू मोल्स नहीं गिवन, मेरे पास कितने मोल्स ऑफ हाइड्रोजन, आप अगर ऊपर क्वेश्चन देखेंगे तो मेरे पास हाइड्रोजन कितने गिवन है, टेन मोल, ऑक्सीजन कितने में गिवन है, सेवन मोल्स। तो टेन मोल ऑफ हाइड्रोजन के साथ टू को उधर डिवाइड कर देंगे, टेन को साथ में मल्टीप्लाई कर देंगे, मेरे पास कितने चाहिए, टेन मोल्स ऑफ वाटर। यानी कि यानी कि अगर मैं टेन मोल्स ऑफ हाइड्रोजन को यूज़ करूँगा तो फिर मेरे पास कितना प्रोडक्ट बनेगा, टेन मोल्स ऑफ वाटर बनेगा। ये मेरे पास एक हाइड्रोजन की वजह से जितना प्रोडक्ट बनेगा वो मैंने फाइंड कर लिया, ये मैंने फाइंड कर लिया। फर्दर फर्दर ऑक्सीजन के थ्रू भी देखते हैं, जो याद रहे जो चीज़ least number of moles of product बना के देगी वही हमारे पास क्या होगी, limiting reactant होगी। ऑक्सीजन से अगर मैं देखूँ तो मैं यहाँ से देख सकता हूँ कि one mole of oxygen will produce two moles of water, oxygen is equal to two moles of water, one mole of oxygen will produce two moles of water. मेरे पास ऑक्सीजन कितने गिवन थे, आप ऊपर क्वेश्चन में एक बार फिर से देख सकते हो, सेवन मोल्स ऑफ ऑक्सीजन, मैं टेन मोल्स ऑफ हाइड्रोजन के साथ सेवन मोल्स ऑफ ऑक्सीजन को रिएक्ट करवा रहा था। तो जब मैंने seven moles of oxygen react करवाया तो टू मल्टीप्लाई बाय सेवन मेरे पास कितना आया, मेरे पास फोर्टीन मोल्स ऑफ वाटर आया। हाइड्रोजन की वजह से कितना बन रहा था, टेन मोल्स ऑफ वाटर बन रहा था। स्टूडेंट्स एक बार फिर आपको मैं बता दूं, मैंने कहा था जो चीज़ मेरे पास least number of moles of product बनाएगी वो मेरे पास क्या होगी, limiting reactant होगी। तो यहाँ पे क्लियरली शो हो रहा है least number of moles of product मेरे पास क्या बना के दे रहा है, हाइड्रोजन। तो मेरे पास टेन मोल्स ऑफ हाइड्रोजन क्या है, वो मेरे पास limiting reactant है। और क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट भी यही थी कि हमने क्या करके देना है, हमने limiting reactant फाइंड करके देना है। Since hydrogen gives least number of moles of product that is ten moles of hydrogen is the, मेरे पास तो हाइड्रोजन मेरे पास क्या है, वो मेरे पास limiting reactant है। आई होप स्टूडेंट्स आपको limiting reactant और Non Limiting Reactant की समझ आ गई होगी बहुत ही अच्छी तरीके से। ये फर्दर एक न्यूमेरिकल है, इसके दो पार्ट्स हैं, इसको इंशाल्लाह आने वाली वीडियो में डिस्कस करूँगा। दो numericals आ रहे हैं इस वीडियो में, ये बहुत लेंथी हो जाएगी तो स्टूडेंट्स आने वाली वीडियो में इंशाल्लाह इसके दो न्यूमेरिकल को डिस्कस करते हैं और amount of reactant present in excess उसको भी फिर फर्दर डिस्कस करेंगे आने वाली वीडियोज़ में इंशाल्लाह। तमाम कोर्स को टच करने की कोशिश करेंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।